आपने कभी ना कभी छचूंदर जरूर देखे होंगे ये चूहे जैसे दिखते हैं और चूहों की यी तरह चीजों को कुतर भी लेते हैं लेकिन चूहों से इनका कोई लेना देना नहीं होता वैग्यानिकों ने पता लगाया है कि छचूंदर अपना आकार बदल लेते हैं त इस चूट के बाहर किसी को खोश रहे हैं। उन्होंने सत्तर जाल बिज़ाए हैं, लेकिन अब तक एक ही चशुंदर हात लगा है। चशुंदर काफी चालाग जानवर होते हैं, ये भले ही चूँओं की तरह दिखते हों, लेकिन का चूँओं से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। और इनमें कुछ कमाल की खूबिया होती हैं। हावियर लाजारों ने पाया है कि चशुंदर अपने हड्डियों का आकार बदल सकते हैं। इसे बहतर समझने के लिए वे इस चोटी से जानवर को कुछ मिनट के लिए एनस्थीसिया देते हैं। फिर वो उसका एक्स्रे लेते हैं। उन्हीं ये काम तेजी से करना होगा, नहीं तो चशुंदर जाग जाएगा और उनकी मेहनत बरबाद हो जाएगी। एक्स्रे को देखकर पता चलता है कि सर्दियों में चशुंदर का आकार गर्मियों की तुलना में छोटा था। सर्दियों में उसकी खोपड़ी 20 फेसिदी तक सुकुर जाती है। ये जानवर शायद अपने उर्जा को बचाने के लिए ऐसा करते हैं। इनका पाचन तंत्र इतना तेजी से काम करता है कि अगर ये कुछ घंटों के लिए खाना ना खाएं तो भूग के मारे इनकी जान जा सकती है। लेकिन शरीर जितना छोटा होगा तो खाना भी कमी चाहिए होगा। इसलिए सर्दियों में सुकुर जाना फाइदेमंद है। और फिर जब मौसम बदलता है, उनकी हड़ियां दोबारा अपने समाने आकार में लौट आती हैं। तो क्या इनसानों को भी इससे फाइदा हो सकता है? मार्क्स प्लांक इंसिट्यूट के रिसर्चर गोई टिंगन युनिवरस्टी के हड़ी विशचग्यों के साथ मिलकर इसका पता लगा रहे हैं। यहां के डॉक्टर हंस डॉल्फ ने हड़ियों के स्कैन में ऐसे बदलाव देखे हैं जो इनसानों में ऑस्ट्यूपरोसिस से मेल खाते हैं। यह हड़ियों की एक ऐसी बिमारी है जिसका अब तक इलाज मुम्किन नहीं है। हो सकता है चशुंदर पर रिसर्च कर इस बिमारी का इलाज खोजने में मदद मिल सके। सर्दियों में चशुंदर की रेड़ की हड़ी और खोपड़ी के पीछे वाले हिस्से पर सबसे ज्यादा असर पड़ता है। इसलिए इस प्रक्रिया को समझने के लिए विसरचरों को चशुंदर की हड़ीों के अंधर जाकना होगा। मरे हुए जानवरों को कोई हफ्तों तक प्लास्टिक वाले एक पारदर्शी तरल में डुबो कर रखा जाता है। इससे उन्हें प्लास्टिनेट यानी सुरक्षित रखा जा सकता है। फिर इनकी हड़ीों के चंद मिलीमीटर लंबे हिस्से किया जाते हैं और हड़ी विशिशग्य माइक्रोस्कोप के नीचे इन्हें देखते हैं। इसके जरिये वेग्यानिकों ने ये पता लगाया है कि सर्दियों में सुकुर्णे का असली राज इनकी हड़ीों के अंदर ही छिपा है। ओस्टियोसाइट ऐसी कोशिकाएं हैं जो हड़ीों के अंदर ही मिलती हैं। यही हड़ीों के आकार को नियंत्रत करती हैं। सर्दिया आने पर ये कोशिकाएं हड़ीों में पोशक तत्व के रिसाफ को तेज कर देती हैं। खोपडी के हड़ी के जोड में इसे साफ देखा जा सकता है। यहां कुछ जगा खाली है। गर्मिया आते ही ये जगा भर जाती है। कोशिकाएं उन्हें पोशक तत्वों से भर दिया है। तो क्या चशुंदर से सीख कर एक दिन हम इनसान भी इसी तरह हड़ीों को उगा सकेंगे। इसके लिए शायद हावियर लाजारों को अभी कई और जाल बिछाने होंगे। बहराल उनका ये चशुंदर विज्ञान में योगदान दे चुका है। कर दो कर दो